हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे आज हम बहुत आसान तरीके से बहुत टेस्टी मठरी बनाएँगे। बनाना स्टार्ट करते बनाने के लिए दो मीडियम साइज़ का आलू बारीक काट लेंगे। काट के अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे। अब इसमें हम आलू डाल देंगे। सबसे पहले आलू को हम इसका फाइन पेस्ट बनाएँगे। इसमें हम कुछ बेसिक सामान डालेंगे। आठ से दस लहसुन, दो हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ का प्याज डाल देंगे। आप प्याज लहसुन खाते हैं तो डालें, नहीं इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसे हम पानी नहीं डालेंगे, ऐसे इसका बहुत फाइन पेस्ट बना लेंगे। इस तरीके से आप देख लें, इसका एक फाइन पेस्ट बना के तैयार करेंगे। मिक्सी को हम दो से तीन बार अच्छे से चला लेंगे, जिससे कि कहीं आलू की गुठली ना बचे। इस तरीके से हम अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, इसमें खाली कर देंगे, ट्रांसफ़र कर देंगे इस तरीके से। अब इसको अच्छे से चेक कर लेंगे कि इसमें कहीं कुछ गुठली तो नहीं है आलू की। अब इसमें कुछ बेसिक मसाला डालेंगे, क्रश करके हम एक छोटा चम्मच डाल देंगे अजवाइन, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अजवाइन से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप खाते हैं तो डालें, नहीं स्किप कर दें। एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। अब वन फोर्थ छोटा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डाल के अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद में इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी क्रश करके, इससे फ्लेवर बहुत टेस्टी आता है। अब धनिया की पत्ती डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब खस्ता के लिए हम एक टेबल स्पून जितना तेल डाल देंगे। सरसों का तेल लिया, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। मटरी बहुत टेस्टी बनती है। अब इसमें आटा डालेंगे। अभी हम आटा आपको बता देंगे कितना इसमें आटा लगेगा। एक कप आटा लिए, थोड़ा थोड़ा डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना। इस तरीके से हम आटा गूँथेंगे। इसमें टोटल आटा आपका इतना लगा है, डेढ़ कप आटा लग गया। यहाँ पे हम गेहूँ का आटा लिए हैं। इसे अच्छे से एक टाइट डो तैयार करेंगे। इस तरीके जैसे हम पूड़ी का डो बनाते हैं उस तरीके से इसका डो लगा लेंगे। डो लगा के इसका हम तैयार कर लेंगे। बहुत आसान और बहुत टेस्टी ये नाश्ता है। अब इसे हम रख देंगे, पाँच मिनट ढक के रख देंगे सेट होने के लिए, जिससे आटा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। पाँच मिनट बाद इसे थोड़ा सा फिर से गूँथ लेंगे, जिससे आटा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए बनाने के लिए। आटा बिल्कुल अच्छे से गूँथ गया है। अब इसका हम लोई काट लेंगे बनाने के लिए इस तरीके से। अब एक बड़ी सी चौकी लेंगे या किचन के रैक पे आपको जहाँ आसानी लगे, नहीं बड़ी सी थाली ले लें। इस तरीके से आप इसे बेल लें, थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल करके। अब इसे हम बेल लेंगे रोटी के जैसा, ना बहुत मोटा ना बहुत पतला। इस तरीके से हम बेल के तैयार करेंगे, आप देख सकते हैं।
इस तरीके से हम बेल लेंगे। अब इस पर हम लगाएँगे घी। आप घी, बटर कुछ भी लगा सकते हैं। इस पर दो चम्मच घी लगा देंगे, जिससे लॉन्ग समय तक ये क्रिस्पी बना रहे। इस तरीके से लगा के अब इसका हम एक रोल बना लेंगे। बहुत आसान नाश्ता। इस तरीके से अब हम रोल बना के तैयार करेंगे। अब इसे छोटे छोटे शेप में कट कर लेंगे। इस तरीके से सारा काट के कंप्लीट करेंगे। ऐसे आप देख सकते हैं, इस तरीके से हम बना के सारा कंप्लीट कर लेंगे, है ना। बहुत आसान नाश्ता। आप इसे स्टोर करके पंद्रह से बीस दिन तक रख सकते हैं। चाय के साथ आप इसे आसानी से, बहुत आसानी से खा सकते हैं। बहुत टेस्टी नाश्ता इस तरीके से हम बना लेंगे। आप देख सकते हैं, इसे बस सारा बना के हम कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से आप इसे बना के स्टोर करके रख लें। बहुत आसान, आप सफ़र में कहीं जाते हैं तो सफ़र के लिए तो बहुत परफेक्ट है, आप इसे बना के रख लें। इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। अब हम छानने के प्रोसेस में चलेंगे। अब हम गैस के पास चलते हैं। गैस पे तेल रख दिए कढ़ाई में, गरम हो रहा है। तेल एक बार चेक कर लेंगे, गरम हो गया। एक डाल के चेक कर लेंगे, तेल अच्छे से गरम हो गया है नहीं, तेल बिल्कुल अच्छे से गरम हो गया है। अब इसे निकाल लेंगे। अब हम सारा डाल देंगे। इस तरीके से अब हम सारा अब डालेंगे इसमें। आप अगर इसे बहुत क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पीछे के साइड में आप बहुत थोड़ा सा फॉक से इस तरीके से कर देंगे तो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। अब अलटते पलटते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे छानेंगे, जिससे कि ये बहुत ही क्रिस्पी बने। इस तरीके से गोल्डन ब्राउन इसे छान लेंगे। अब हम निकाल लेंगे इसे। बिल्कुल अच्छे से छन गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। इस तरीके से अब हम और डाल देंगे। आप इसे देख सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता। आप इसको बहुत क्रिस्पी बनाना तो इस तरीके से कर दें पीछे के साइड से। अब हम सारा निकाल लेंगे। इस तरीके से सारा छन चुका है। आपको ये नाश्ता कैसा लगा ज़रूर बताना। बहुत टेस्टी है, स्टोर करके आप भी इसे रख सकते हैं। चाय के साथ आप इसे कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो लेके जा सकते हैं। बहुत आसान नाश्ता है ये। अब हम इसे सारा निकाल लेंगे। अब हम सर्व करेंगे। नाश्ता बनके बिल्कुल कंप्लीट है। बहुत ही आसान नाश्ता है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप इसे बना के स्टोर करके रख लें, बहुत ही क्रिस्पी बनता है। आप इसे देख सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही क्रंची नाश्ता है। वो भी आटे का नाश्ता, बहुत ही हेल्दी नाश्ता। आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो अपने फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.